दोस्तों आपने माता सती की कथा तो सुनी ही होगी आईए इस कथा को एक बार फिर सुनते हैं और देखते हैं कि हम इससे क्या सीख सकते हैं दोस्तों मैं सद्गुरु आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे इस छोटे से प्रयास में जिसमें हम अपने उस महान और गौरवशाली इतिहास से दोबारा जुडने की और उससे कुछ सीखने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हम अपने जीवन को और खुशाल और सम समय उनको देवताओं ने प्रजापती पद से सम्मानित किया एक यग्गी होना था जिसमें उनको आधिकारिक तौर पे ये पद दिया जाना था यग्गी की खुब धूमधान से तयारियां शुरू हुई प्रजापती पद उस समय धर्ती का सबसे बड़ा पद था अब रा पास पास जो लोग कभी आपसे बडरावरी का दर्जा रखते थे अच्छे से बाते करते थे और अचानक उनका कोई प्रोमोशन हो गया या उनको समाज में कोई उचापद मिल जाता है तो वो एकदम बदल जाते हैं कारयाले में तो यह अक्सर होता ही रहता है मगर इसका सबसे अच्छा उदाहरन आप राजनीती में देख सकते हैं जो जितना उपर उठता चला जाता है वो उठना ही अपनों से दूर हो जाता है गमंड किसी भी चीज का हो सकता है किसी को अपने पत का गमंड होता है किसी को समय की बात होती है, कभी हमारा घमंट जल्दी तूट जाता है, कभी हमें थोड़ा समय लग जाता है धर्टी पर आने में। अब सोचिए, अगर प्रजापती दक्ष को उनके घमंट का फल बकरे का सर लगा कर मिला, तो हमारा क्या होगा। चलिए आगे चलते हैं। जब माता सती को पता चला कि उनके माईके में एक बहुत बड़ा यग्य होने वाला है, तो उनका भी मन हुआ वहाँ जाने का। लेकिन शिवजी से कैसे पूछें, उनको तो बुलाया ही नहीं गया था, तो माता सती कुछ उदास सी हो गई। अब देखिए, ये एक स्त्री की व्यथा है, माईके में इतना बड़ा समारो है, पर जान नहीं सकते, अगर ऐसे में थोड़ा सयम रखा जाए, और मिल जुलकर ही कुछ सोचा जाए, तो माता सती के जैसे भागे से बचा जा सकता है, घर की महिलाओं को भी ये समझना है, तो वहां नहीं जाने में ही भलाई है, चलो, अब शिव जी तो सब जानते ही थे, फिर भी उन्होंने माता सती से पूछा कि आप इतनी परेशान क्यों है, अब सवाल ये आता है, कि अगर भगवान शिव सब जानते ही थे, तो उन्होंने माता सती से सवाल पूछा ही क्य दोस्तों कभी-कभी हम सामने वाले के मुझ से ही वो बात निकलवाना चाहते हैं ताकि बोलने वाले को खुद हैसास हो कि वो जो मांग रहा है क्या वो सही है हमारी आत्म जागरुकता खुद ही हमें बताना चाहती है कि हम गलत मांग रहे हैं अब ये हमारे उपर है कि हम जिद्धी होते हैं या जागरुख होते हैं। चलिए आगे चलते हैं। माता सती ने उन्हें बताया कि उनके माईके में एक यग्य होने जा रहा है और वो भी उसमें भाग लेना चाहती है। भगवान शिव ने उन्हें बहुत समझाया कि जहां बुलाया नहीं गया हो, वहां जाना नहीं चाहिए, एसी जगा जाने से आत्म सम्मान नश्च होता है, आत्म गौरव नश्च होता है, वहां प्रेम नहीं मिलता, जहां हमारी विरोधी भावना हो, वहां जाने से हमारा नै प्रभव से ही सीखने का मौका दिया। हमारे साथ भी ऐसा अक्सर होता है जब हमारे करीबी कुछ गलत मांग करते हैं और हमारे समझाने पर भी नहीं समझते। ऐसे में हमें उन्हें ठोकर खाकर सीखने का मौका देना चाहिए। हम कभी-कभी अपने करीबियों को, अपने बच्चों को बहुत सुरक्षित वातावरन में रखते हैं। उनकी हर बात मानते हैं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर कोई गलत बात करता है तो हमें उसे सीख देनी चाहिए, अगर वो हमारी बात नहीं मानता तो हमें उसे ठोकर खाने का और खुद ही समलने का मौका देना चाहिए इससे उनके व्यक्तित्व का विकास होता है और वो जीवन की चुनौतियों के लिए तयार होते हैं इसके हागे हम सब जानते ही हैं जब माता सती उस यग्य में गई और उन्होंने देखा कि प्रजापती दक्ष्न वहगवान शेव का भाग यग्य में नहीं रखा है तो बहुत नराज हो गई और उसी यग्य में वो सती हो गई अब इस संपून प्रसंग से हमने क्या सिखा हमें कभी भी किसी भी बात का एहंकार नहीं करना चाहिए बलकि हमें अपने अंदर विनम्रता को बढ़ावा देना चाहिए हमें समझना चाहिए कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे ही हमारी जिम्मेदारियां भी बढ़ती है एहंकार न केवल हमारे अपने लिए बलकि हमारे पूरे समाज के लिए विनाशकारी होता है आप सोचिए अगर हम अपने अंदर एहंकार के स्थान पर थोड़ी नमरता ले आएं तो पूरा समाज बलकि पूरा युक बदद सकता है सोचिए मेरी बात पर दूसरी बात हमने यह समझी कि जहां हमें नहीं बुलाया गया हो वहां कभी भी नहीं जाना चाहिए ऐसी जगा जाकर हम समाज में सम्मान खो देते हैं कभी-कभी इसके प्रिणाम भहुत बुरे भी हो सकते हैं हमें अपनी भावनाओं पर नियंतन करना चाहिए जित तो कभी करनी ही नहीं चाहिए जित की मतलब हमारा विवेग गया वीवेग गया समझो हमारा सब कुछ गया हमें अपने शुप चिंतेकों की बात माननी चाहिए और हमें अपने करेबियों को भी कुछ गलत कदम उठाने से रोकना चाहिए आज एक ज़रूरी बात हमने यह भी सीखी कि हमें अपने प्रियेजनों के अपने बच्चों के आसपास बहुत सुरक्षित वातावरन नहीं बनाना चाहिए इससे वो मुश्किलों से लड़ना नहीं सीख पाते हैं कभी-कभी उन्हें ठोकर काकी सीखने का मौका देना चाहिए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो हमें लाइक कीजे और अपनी नई प्रिडी को खास सौसे पांसे दस साल के बच्चों को हमसे ज़रूर जोड़िए क्योंकि इसी उम्री के संस्कार उनकी सारी जिन्दगी उनका मार्ग दर्शन करेंगे दोस्तों अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं या कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो क्रेपे हमें वाटसेप पे वॉइस या टेक्स मेसेज बिजें कॉल नहीं करें हम खुद आपको कॉल बेक करेंगे धन्यवाद